हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 6 July 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सीबीएसई ने टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन और असेसमेंट फॉर्मूले को जो है वो रिलीज़ किया है। इसके अंदर सीबीएसई ने बताया है कि वो सिलेबस को कट करेगा और एग्जामिनेशन को जो होल्ड करेगा दो बार में, यानी नवंबर और अप्रैल के अंदर। इनमें न्यू असेसमेंट स्कीम भी बताई गई है क्लास टेन और ट्वेल्व को लेकर। यहाँ पर सीबीएसई ने सीबीएसई का जो प्लान ऑफ एक्शन होगा उसके बारे में ब्रीफ इन्फॉर्मेशन है कि सीबीएसई डिवाइड करेगा पूरे एकेडमिक को दो टर्म्स में, जिसमें fifty percent syllabus for class ten and twelve उसके एग्जामिनेशन जो है वो ईच टर्म के एंड के बाद होगा, यानी आप इसमें सेमेस्टर सिस्टम बोल सकते हैं कि एग्जामिनेशन दो बार होगा। और यहाँ पर बताया गया कि पहले टर्म का एग्जामिनेशन जो है नवंबर और दिसंबर के अंदर होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे फ्लेक्सिबल शेड्यूल होगा जिसमें फोर टू एट वीक्स का वो बताया जाएगा और 90 मिनट का मल्टीपल चॉइस बेस्ड क्वेश्चन होगा, यानी एमसीक्यू टाइप में पहले टर्म का एग्जामिनेशन होगा। दूसरे टर्म के एग्जामिनेशन जो होंगे वो मार्च अप्रैल में होंगे और टू आवर के ये रिटर्न आपको एग्जामिनेशन देखने को मिलेगा। इसके अलावा सिलेबस को कट किया जाएगा, थर्टी परसेंट रिड्यूस किया जाएगा और गाइडलाइंस इश्यू की जाएगी जो स्कूल्स है कि इंटरनल असेसमेंट में फेयर डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए नंबर्स का, प्रैक्टिकल्स में, प्रोजेक्ट वर्क्स के अंदर, और स्कूल्स को क्रिएट करना पड़ेगा स्टूडेंट की प्रोफाइल ताकि असेसमेंट जो है ड्यूरिंग द ईयर को उसको काउंट किया जा सके और एविडेंस इन डिजिटल फॉर्मेट जो है वो अपलोड की जा सकती है सीबीएसई की आईटी प्लेटफॉर्म पर। ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई सीबीएसई द्वारा कि कैसे टेंथ एंड ट्वेल्थ को लेकर उनका प्लानिंग है, एग्जामिनेशन को लेकर हो, इंटरनल असेसमेंट को लेकर हो, एग्जामिनेशन के पैटर्न को लेकर हो, सिलेबस को कट करने को लेकर हो। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। इसके बाद बात करेंगे सेकंड इन्फॉर्मेशन है Supreme Court aghast that section 66 A of IT Act is still used. देखिए आईटी एक्ट 66 ए जो था सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक तरीके से स्टक कर दिया था, उसको हटा दिया था क्योंकि मिसयूज़ के बहुत सारे इसमें केसेस थे या मिसयूज़ की पॉसिबिलिटी, या आप बोल सकते हैं कि ये वेग सा एक आर्टिकल था, सेक्शन था जिसमें क्लैरिटी नहीं थी। इसके इसके बाद अब जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है सुप्रीम कोर्ट अगस्त, अगस्त का मतलब होता है चकित रह जाना या सरप्राइज हो जाना कि अभी भी वो सेक्शन यूज़ किया जा रहा है उस कॉन्टेक्स्ट में जब सुप्रीम कोर्ट उसको हटा चुका, स्ट्रक कर चुका है। और यहाँ पर एक तरीके से शॉकिंग सी इन्फॉर्मेशन है। इनके अलावा इस एक्ट को, इस सेक्शन को, जो एक्ट को नहीं, इस सेक्शन को, सेक्शन 66 ए को जो है सुप्रीम कोर्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये फ्री स्पीच का वॉल्यूशन करता है। लगभग छः साल पहले 2015 की जजमेंट है। The court in the Shreya Singhal judgment मानी जाती है कि 2015 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया कि ये एक्ट जो है ये एक असंवैधानिक और फ्री स्पीच का जो है वॉल्यूशन करता है। लेकिन अभी एक इन्फॉर्मेशन आई कि अभी भी ये इस इस कॉन्टेक्स्ट में या सेक्शन 66 ए के के थ्रू जो है केसेस रजिस्टर किए जा रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो आप एक तरीके से कहेंगे कि शॉकिंग जैसा है। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया जो है के के वेणुगोपाल, उन्होंने बोला कि ये एक फुट नोट की तरह जो है बुक्स के अंदर है, ये फुट नोट इन द सेंस की जैसे ये न्यूज़ पेपर है, इसके जस्ट एंड में लिखा होता है कि इस तरह की सेक्शन 66 ए जो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक किया उसको हटाया। तो उस कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट और सुप्रीम कोर्ट के बारे में या सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो एक कमेटी या एक तरीके से एक पैनल बनाएंगी या इसमें एक तरीके से एक बेंच बनेगी जिसको पूरे सिनेरियो को एग्जामिन किया जाएगा, जिसमें इस बेंच के अंदर जो है जस्टिस नरीमन हेड करेंगे, ए थ्री जज बेंच जिसमें के एम जोसेफ और बी आर गवई जो है ये अलग, ये जो इसमें जजेस होने वाले हैं। तो ये पूरा सिनेरियो आप लोगों के लिए पहला सवाल है। जैसा कि हमने बात किया 66 ए के अंदर ये कहीं ना कहीं वॉयलेट करता है फ्री स्पीच का, यानी राइट टू फ्री स्पीच भारत के फंडामेंटल राइट्स में किस आर्टिकल के अंडर मेंशन किया गया है ये आपको नीचे मेंशन करना है। इसके अलावा जैसे अगर आप फंडामेंटल राइट्स को डिवाइड करेंगे, right to equality, right to freedom या right against protection of protection of protection against exploitation या रिलीजियस फ्रीडम या रिट पिटिशन को लेकर जो राइट दिए गए हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ को लेकर जो राइट्स है, माइनॉरिटीज़ को लेकर जो राइट्स हैं, इसमें आपको मेंशन करना कि किस आर्टि किस पार्ट के अंदर इंक्लूड करें, आर्टिकल के साथ मेंशन करिएगा कि किस फंडामेंटल राइट के किस कैटेगरी के अंदर इसको आप इंक्लूड करेंगे। इसके बाद छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि ट्विटर फेल्ड है आईटी रूल्स को कंप्लाई करने को लेकर। रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट और ट्विटर के बीच में दिल्ली हाई कोर्ट में एक, एक तरीके से पूरा केस चल रहा है, जिसमें दिल्ली हाई कोर्ट में ट्विटर का एक ओपिनियन दिया है, ट्विटर ने अपना ओपिनियन दिया, गवर्नमेंट ने अपना ओपिनियन दिया। गवर्नमेंट का यह कहना जिसमें ministry of electronics and information technology, ये मिनिस्ट्री ये बोल रही है कि आप जो है ट्विटर के मामले में उन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया है और इनको कंप्लाई करने में या इनको लागू करने में अनसक्सेसफुल रहे और जो इसको लेकर अब पर्सनस को अपॉइंट करने थे वो अभी तक नहीं किया। और इसके लिए ट्विटर जो है इम्यूनिटी उसने लॉस्ट कर दी इंटरमीडिएट्स को लेकर, यानी जो ट्विटर को इम्यूनिटी मिलती थी वो अब उसको नहीं मिलेगी। इसके बाद।
Facial recognition use to verify jab beneficiaries करके एक टाइटल दिया गया है। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के द्वारा स्टेटमेंट दी गई, ministry of health and family welfare के द्वारा कि टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है ऑनलाइन वेरिफिकेशन के कॉन्टेक्स्ट में, और online verification in the sense कि जब वैक्सीनेशन जो हो रहा है उस कॉन्टेक्स्ट में एक तरीके से प्रॉपर वेरिफिकेशन करना या उसमें कोई इश्यूज ना हो, एक तरीके ट्रांसपेरेंट पूरा का पूरा प्रोसेस हो और इमीडिएट बेसिस पर वैक्सीनेशन के यानी आधार के थ्रू कनेक्ट करने का एक रीज़न ये है कि प्रोसेस को स्मूथली जो है वो इंक्रीज आगे बढ़ाया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर भी डिबेट हो सकता है कि क्या वैक्सीनेशन को लेकर आधार कार्ड का होना या फेशियल रिकग्निशन का होना ये कंपलसरी है, इस चीज़ को लेकर आने वाले टाइम में आपको डिबेट होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके बाद पेज नंबर छः, पेज नंबर छः जो है एडिटोरियल पार्ट है। एडिटोरियल पार्ट में बहुत सारे एडिटोरियल आपको नज़र आते हैं, लेकिन कुछ एडिटोरियल ऐसे हैं जो कि नए और थोड़े से इंपॉर्टेंट आप बोल सकते हैं। देखिए, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड जो एडिटोरियल है, पॉलिटिकल एडिटोरियल हैवी वेट करके, ये पंजाब में पॉलिटिकल जो चीज़ें चल रही हैं उनके बारे में है। ये बिल्कुल भी हमारे काम का आर्टिकल नहीं है, इसका कोई लेना देना हमारे एग्जामिनेशन से नहीं है। इसके बाद ट्रंप अगेन करके एक आर्टिकल दिया गया है, इसमें फ्रॉड के कुछ चार्जेज है उनकी कंपनी के अगेंस्ट, द ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट, उसके बारे में बताया गया। ये भी बहुत ज़्यादा रिलेवेंट आर्टिकल नहीं है। इसके बाद जो थर्ड एडिटोरियल है, ये एडिटोरियल कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट है, न्यूज़ में है और कई बार इसके बारे में डिबेट और आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। A virus theories of origin and place for science, यानी एक वायरस उसके ओरिजिन कैसे हुआ और प्लेस फॉर साइंस क्या है, इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। Polarization on political lines will only create more hurdles in finding clear answer to the source of SARS CoV two. देखिए, सारस कोविड टू का या कोविड नाइन्टीन का ओरिजिन कहाँ से हुआ, कोरोना वायरस का ओरिजिन कहाँ से हुआ, इस चीज़ को लेकर ये आर्टिकल डिस्कस करते हैं और इसमें एक अलग अप्रोच की, एक तरीके से अलग अप्रोच बताई गई है, कैसे वो हम पढ़ेंगे। सबसे पहले इन्होंने एग्जांपल दिया न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को लेकर कि अगर जो रेजिडेंट है किसी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के, उनके बॉडी के अंदर रेडिएशन सिकनेस के सिम्टम्स मिलते हैं, तो इसको लेकर वो पॉइंट आउट करेंगे कि ये रेडिएशन जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट की तरफ की तरफ से आया है या न्यूक्लियर पावर प्लांट की वजह से उनको ये प्रॉब्लम हुई है। लेकिन अब सिनेरियो थोड़ा चेंज हो जाता है। फॉर एग्जांपल, कोई रिसर्च सेंटर बनाया जाता है, रेडियो एक्टिव मटेरियल को जहाँ स्टोर किया जाता है और एक्सपेरिमेंट किया जाता है। इसके बाद एक और डिबेट होता है, कुछ लोग मानेंगे कि ये रेडियो एक्टिव प्लांट्स की वजह से, कुछ लोग बोलेंगे कि रिसर्च सेंटर की वजह से। अब एक और इसमें थर्ड सिनेरियो आता है कि न्यूक्लियर वेस्ट को ये किसी अंडरग्राउंड एरिया के अंदर डंप करते हैं टाउन से थोड़ा डिस्टेंस पर, तब एक और कंसर्न होगा कि ये री-, रीजन हो सकता है कि जो डंपिंग की वजह से रेडिएशन उनको देखने को मिलती है। इसका मतलब ये कैसे कनेक्ट किया गया है, देखिए लोगों का एक ओपिनियन होता है या लोगों का जो ओपिनियन डिवाइडेड रहता है कि इस वजह से हो सकता है या इस वजह से हो सकता है या इस वजह से हो सकता है। इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर लिंक किया गया कोविड नाइन्टीन को। हाइपोथीसिस एंड एविडेंस करके जो, अ, डी, अ, एक कनेक्टिविटी किया गया न्यूक्लियर पावर प्लांट के एग्जांपल से कैसे कोविड नाइन्टीन का ओरिजिन हुआ या कोविड नाइन्टीन के ओरिजिन को लेकर जो थ्योरीज है उनके साथ कनेक्ट किया गया। जैसे, अ, पहला एक तरीके से कुछ लोग ये मानते हैं कि ये वायरस जो है वो वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी जो कि leading corona virus research centre है उसके यहाँ से ओरिजिन होता है, या लैब लीक थ्योरी, या बोल सकते हैं कि क्या ये लैब लीक आउटब्रेक था। इस तरह की, अ, चीज़ों को कहीं ना कहीं कई सारे रिपोर्ट ये मानती, कई सारे डॉक्यूमेंट ये मानते हैं कि दो हज़ार बारह, अ, में जो एक तरीके से ओरिजिनल डिस्कवर हुआ था इस तरह के वायरस, और 2019 के अंदर वुहान इंस्टीट्यूट में कुछ लोग जो है रिसर्चर जो है वो, अ, इल हुए थे, बीमार हुए थे, इस तरह की रिपोर्ट्स थी। और various even Wall Street Journal जो है ये भी कंसिडर करता है कि 2019 में जो लोग बीमार हुए थे उसका रीजन इज़ that कि वहाँ पर, अ, इसके सिम्टम्स देखने को मिले थे, राइट। इसके बाद सेकंड थ्योरी ये मानती है कि ये, अ, नेचुरल स्पिल ओवर है। Spill over, natural spill over का मतलब क्या है कि ये, अ, जो है एनिमल से, बैट से जो है वो ह्यूमंस के अंदर ट्रांसफ़र हुआ। और जैसे कई सारे वायरस आप देखेंगे जिसमें एच आई वी एड्स है, Ebola, Middle East respiratory syndrome, MERS करके, निपा, इस तरह के वायरस जो है वो spill over of animal virus to human, यानी एनिमल से ह्यूमंस के अंदर जो ट्रांसमिशन हुआ है इसमें कंसिडर किया गया। एक और जो, अ, लोग जो मानते हैं इसमें बोलते हैं कि एनिमल मार्केट की वजह से, खासकर हुनान प्रोविंस जो है वुहान के अंदर हुनान मार्केट, वहाँ से जो फ्रोजन एनिमल मीट्स है उसके थ्रू ये ट्रांसफ़र हुआ, यानी ओरिजिन वायरस का कहाँ से हुआ इसको लेकर अलग-अलग थ्योरीज है। कुछ लोगों का लैब लीक के मामले में, कुछ मामले हैं कि इसका नेचुरल स्पिल ओवर हुआ, और कुछ लोग बोलते हैं कि ये हुनान मार्केट से भी इसका जो है एनिमल मार्केट से भी इसका ओरिजिन हो सकता है। तो वायरोलॉजिस्ट हो, एपिडेमियोलॉजिस्ट हो, उनका भी, अ, जो आर्कोलॉजिस्ट होते हैं उसी तरीके से टफ काम है कि इसको कैसे आइडेंटिफाई करना है। एक एविडेंस पे या कंक्लूजन पर अभी भी कोई कंट्री इसमें या कोई री-, एक तरीके से ओवरऑल कंक्लूजन इसमें नहीं देखने को मिल रहा है। इसके अलावा इस पूरे सिनेरियो के अंदर पॉलिटिक्स की एंट्री होती है, अलग-अलग कंट्री का एक ओपिनियन है। जैसे वेस्टर्न कंट्रीज रिस्पॉन्सिबल मानती चाइना को, चाइना इसको डिक्लाइन करता है। लेकिन इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, चाइना को सपोर्ट करना पड़ेगा। जो अगर उनके अगेंस्ट एलिगेशन लग भी रहे हैं तो चाइना का कोऑपरेशन जो है क्रूशियल है पूरे, अ, सिनेरियो के अंदर या इसकी फाइंडिंग को लेकर। इनके अलावा डब्ल्यू एच ओ अगर इसमें कोई ex-, एग्जामिनेशन करता है प्रॉपरली। पहले जो एक तरीके से ओरिजिन को लेकर एग्जामिनेशन इन्वेस्टिगेशन हुआ उसमें कई सारी थ्योरीज डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दी गई, जिसमें लैब लीक थ्योरी को उन्होंने कंसिडर नहीं किया था। बाद में ये बोला कि इसमें और ज़्यादा एविडेंस की रिक्वायरमेंट है। तो इसका ओरिजिन कैसे, क्यों और कब हुआ, इसको लेकर ज़रूरी है कि प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन हो और चाइना को इसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना पड़ेगा। किस कॉन्टेक्स्ट में कोऑपरेशन आपको करना पड़ेगा। इसके बाद सेकंड पेज जो सेवन नंबर पेज है, इसमें दो एडिटोरियल है। पहला crafting unique partnership with Africa, यानी इंडिया अफ्रीका कोऑपरेशन कैसे हो सकता है, खासकर अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एग्रीकल्चर के कॉन्टेक्स्ट में। Even as the China factor looms large, यानी चाइना एक मेजर एक तरीके से पार्टनर की तरह आपको नज़र आएगा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, यानी भारत से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अफ्रीका में चाइना ने किया है। लेकिन उस कॉन्टेक्स्ट के बाद भी कैसे भारत और अफ्रीका एग्रीकल्चर के अंदर कोऑपरेशन कर सकते हैं, यहाँ पर एक ट्वीट जो मेंशन किया गया, historically solidity is today modern partnership. ये ट्वीट था हमारे external affair minister S Jaishankar साहब का, जिन्होंने रिसेंटली कीनिया के अंदर अपनी एक विजिट करी थी और यहाँ पर अलग-अलग सिनेरियो बताया गया कि भारत जो है कई सारे आइटम्स इंपोर्ट करता है अफ्रीका से, खासकर एग्रीकल्चर कॉन्टेक्स्ट में, जिसमें फ्रूट से लेकर नट्स, ग्रेन्स और पल्सेस तक ये हम इंपोर्ट करते हैं। पल्सेस के मामले में भारत वो कंट्री जहाँ पर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है और इंपोर्ट भी हम लोग उतना ही करते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि अफ्रीका के अंदर अभी भी 65% वर्ल्ड की अनकल्टिवेटेड अरेबल लैंड्स हैं और इसमें 60% वर्कफोर्स लगा हुआ है और अफ्रीका की जीडीपी के अंदर जो है वो एग्रीकल्चर एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। इसमें अगर आप चाइनीज़ एंगेजमेंट को एनालिसिस करेंगे तो चाइना ने ह्यूज इन्वेस्टमेंट किया है हर एक सेक्टर में। इवन अब जो है उनका एक तरीके से आप देखेंगे एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर भी इन्वॉल्वमेंट है। ट्रेडिंग पार्टनर तो है ही चाइना सबसे बड़ा, लेकिन यहाँ पर एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर भी जो है वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा उसका इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है या उसका कंटिन्यू राइज देखने को मिलेगा। जैसे कई सारे इंस्टीट्यूट उन्होंने सेटअप करे या कई सारे टेक्नोलॉजीज़ के बेसिस पर, फॉर एग्जांपल यहाँ पर बात कर रहे हैं जाम्बिया के अंदर उन्होंने एक तरीके से एक एग्रीटेक बनाया ताकि इस तरह की जो प्रॉब्लम जैसे फॉल आर्मी वैन इसको एक तरीके से कंट्रोल किया जा सके। 20 agriculture technological technology demonstration centre बनाए गए चाइना के द्वारा। इस तरह की एक्टिविटीज़ की गई ताकि अफ्रीका के अंदर चाइना का एक रोल भी हो और चाइना के चाइना और अफ्रीका के टाइज को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जा सके। अब बात करते हैं भारत कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। देखिए, भारत के लिए ज़रूरी है पहली बात तो हमारी पॉपुलेशन के हिसाब से, और दूसरा अफ्रीका और इंडिया दोनों के कॉन्टेक्स्ट को या दोनों के रिलेशन को एग्रीकल्चर सेक्टर में कैसे बूस्टअप किया जा सकता है उसके लिए भी। जैसे India Africa Institute of Agriculture and Rural Development है मलावी के अंदर, जो एक्सटेंशन करता है सॉफ्ट लोन्स को, सप्लाई ऑफ मशीनरी को, एक्विजिशन ऑफ फार्म लैंड्स को और प्रेजेंस ऑफ इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को in African agriculture ecosystem. Bharat के फार्मर्स ने वहाँ पर परचेज किए हैं या लैंड को जो है वो परचेज किया है सिक्स लाख हेक्टेयर के आसपास कमर्शियल फार्मिंग के लिए, राइट। इनके अलावा आप देखेंगे बहुत सारे, जैसे केरला गवर्नमेंट ये चाहती है कि एट लाख टन वो इंपोर्ट करे डायरेक्टली फ्रॉम अफ्रीका, और अफ्रीका कोलम काजू की तरह ये कहीं ना कहीं इंपोर्ट कर सकते हैं, यानी भारत को उतनी रिक्वायरमेंट है। दूसरा डेफिनेटली भारत और अफ्रीका के बीच में इन्वेस्टमेंट जो है वो इंक्रीज हुआ है और जो गैप था वो कवर हुआ है। इसके अलावा और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है। हालाँकि चाइना से हमें, चाइना ने जो इन्वेस्टमेंट का तरीका अपना उससे हमें सीखना चाहिए कि क्या चीज़ें और ज़्यादा इंप्रूवमेंट कर सकती हैं और भारत इसमें मेजर रोल प्ले कर सकता है आने वाले टाइम में, क्योंकि चाइना और इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में डिफरेंस है। चाइना जो है वो एक तरीके से स्ट्रेटजिकली चीज़ों को देखता है, भारत जो है इन्वेस्टमेंट की तरह इनमें आगे बढ़ सकता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। इंडिया और अफ्रीका के रिलेशन को लेकर सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं पेपर टू के अंदर। एग्रीकल जो हमारा जीएस पेपर टू है, मेंस में सवाल इसके पूछे जाने की पॉसिबिलिटी है। इसके बाद विले नेशनल जुडिशरी वर्क करके आर्टिकल दिया गया है। ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज के बारे में बात करते हैं और ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज क्या है और उसके बारे में आ, किस तरह का डिबेट जो है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर बात किया जा रहा है ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज को अपॉइंट करने को लेकर अलग-अलग या इसको क्रिएट करने को लेकर अलग-अलग स्टेट्स का एक ओपिनियन। जैसे चार स्टेट ये मानते हैं कि इसको इनिशियल किया जाना चाहिए, दो हाई कोर्ट ये इसको सपोर्ट करते हैं, एट स्टेट ने इसको रिजेक्ट किया, ग्यारह स्टेट ने अभी इसमें मैं रिस्पॉन्ड नहीं किया। नहीं, अलग-अलग स्टेट्स का एक ओपिनियन अलग-अलग आपको इसमें नज़र आता है। कॉन्स्टिट्यूशनल पर्सपेक्टिव को समझ लीजिए, यानी संवैधानिक प्रावधान कुछ आप समझें, जैसे आर्टिकल two three three one, two three three का जो सेक्शन वन है ये मेंशन करता है कि appointment of person to be and posting and promotion of district जजेस in any state shall be made by the governor of the state in consultation with the high court exercising jurisdiction in relation to such state. यानी किसी भी राज्य के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं उनको अपॉइंट करते हैं गवर्नर साहब और वो इसमें कंसल्ट करते हैं हाई कोर्ट्स के साथ। इसके बाद 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर 1976 में बोला गया कि आर्टिकल 312 सेक्शन 1 इसमें पार्लियामेंट जो है वो लॉज बना सकती है, क्रिएट कर सकती है और ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट किया जा सकता है। इसमें ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज भी होगी जिसमें यूनियन स्टेट्स के लिए कॉमन एक तरीके से जजेस को लेकर बनाया जा सकता है। लेकिन इसी के क्लोज थ्री वन टू के अंदर मेंशन किया गया कि इस तरह की जो सर्विसेज है या इस तरह के जो जज अपॉइंट होंगे वो डिस्ट्रिक्ट जज से इन्फीरियर पोस्ट पर नहीं हो सकते और इसमें सेवन शेड्यूल के अंदर भी कुछ जो है चेंजेस करने के बारे में बात करता है। इन दोनों आर्टिकल्स को अगर आप कंसिडर करोगे तो ये एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर की तरह होंगे ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज को अपॉइंट करने को लेकर। इसके अलावा फर्स्ट फर्स्ट लॉ कमीशन से लेकर अलग अलग इसमें जजमेंट आई, इस तरीके से इसमें क्या इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, क्या ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज को क्रिएट किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों को लेकर। रिजर्वेशन को लेकर भी एक डिबेट है कि जैसे तमिलनाडु के अंदर 69% रिजर्वेशन है, यूपी के अंदर वुमेन के लिए अलग रिजर्वेशन हो सकता है, तो unified reservation for the all India judicial services ये कंसर्न है। इसके अलावा इसमें वेरियस लॉ कमीशन जजमेंट्स को लेकर भी, जैसे 2002 की एक जजमेंट है जिसमें कई सारे रिकमेंडेशन को सुप्रीम कोर्ट ने कंसिडर किया, सेठी कमीशन की जो डायरेक्ट करता है कि जजमेंट को इम्प्लीमेंट करे। तो बहुत सारी चीज़ें आपको इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिलेगी ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में। सेकेंड क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, जैसे यहाँ पर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज की बात की जा रही है। देखिए ऑल इंडिया सर्विसेज अखिल भारतीय सेवा को क्रिएट करने के लिए कौन सा हाउस जो इनिशिएट करता है, आपके लिए सवाल है, यानी which house initiate all India services, creation of all India services under article 312, यानी आर्टिकल 312 के अंडर कौन क्रिएट करने को लेकर इनिशिएट करते हैं। दो ही ऑप्शन है, दैट इज़ राज्यसभा और लोकसभा, यानी अपर हाउस और लोअर हाउस आपको मेंशन करना है नीचे कमेंट करके। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट। पेज नंबर एट पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन है one nation one ration card scheme, जो कि कंटिन्यू न्यूज़ में है, क्योंकि फूड डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर एक तो सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हो या नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट हो या one nation one ration cards के अलावा प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना, जो गरीब अन्न कल्याण योजना या इस तरह की स्कीम्स कंटिन्यू न्यूज़ में, उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर बात की जा रही है कि one nation one ration card scheme जो है दिल्ली और बंगाल के अंदर इनिशिएट की जाएगी जल्द ही। इसके अलावा असम गवर्नमेंट ने बताया कि one nation one ration card की जो स्कीम है, आधार कार्ड का लो नंबर होना ये कहीं ना कहीं असम के अंदर कंसर्न है, इसके बारे में डिस्कशन किया गया। इसके अलावा छत्तीसगढ़ ये बोल रहा है कि नेसेसरी डिवाइसेज जो है वो उसको प्रोसेस कर रहा है, एक्वायर कर रहा है और आने वाले टाइम में इसको इम्प्लीमेंटेशन जो है किया जा सकता है। इनमें असम ने एक तरीके से बेसिक रीजन बताया कि आधार का पेनिट्रेशन स्टेट के अंदर कम है और इश्यू है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रार के कॉन्टेक्स्ट में भी। हालांकि असम गवर्नमेंट ने ये नहीं बताया कि आधार कैसे रिलेट कर रहा है एनपीआर और नेशनल एनआरसी से इस कॉन्टेक्स्ट में। हालांकि अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर ये बोला गया है, I don't know कि ये क्या इनका एक तरीका ओपिनियन करने का, कि सेंट्रल गवर्नमेंट का BJP rule government rule states में और नॉन बीजेपी रूल स्टेट्स में एक डिवीजन या एक अलग फॉर्मूला जो है नज़र आता है। इनमें छत्तीसगढ़ की तरफ से बताया गया कि ई पी ओ एस यानी इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल जो है वो परचेज कर रहा है और आने वाले टाइम में इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। इसमें दिल्ली और वेस्ट बंगाल भी इसको इम्प्लीमेंटेशन करने जा रहे हैं। One nation one ration card की स्कीम कंटिन्यू न्यूज़ में जब से सुप्रीम कोर्ट ने माइग्रेंट वर्कर्स के कॉन्टेक्स्ट में बोला है कि एक तरीके से राइट टू फूड जो है फंडामेंटल राइट है और सब्सिडाइज फूड हो स्पेशली ड्यूरिंग द पेंडेमिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको इमीडिएट बेसिस पर जो है इम्प्लीमेंटेशन करने की रिक्वायरमेंट है। यही केवल चार स्टेट और यूटी बोल सकते हैं क्योंकि दिल्ली प्रॉपर स्टेट नहीं है जिसमें अभी तक स्कीम इंप्लीमेंट नहीं की गई। भारत में इन्हीं चार स्टेट्स में जो है वो प्रॉब्लम थी, उनको कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंटेशन करने को लेकर ये फार्मूला बताया गया, तरीका बताया गया कैसे ये स्टेट जो इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। हालांकि असम की तरफ से भी बताया गया कि पेनिट्रेशन को बढ़ाने को लेकर फोकस कर रहे हैं कि आधार का पेनिट्रेशन बढ़े ताकि लिंक करना आसान हो। देखिए पेज नंबर नाइन पे कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन नहीं है, मोस्टली इन्फॉर्मेशन जो पॉलिटिकल टाइप में इन्फॉर्मेशन है। और पेज नंबर टेन पे कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कोविन मेड ओपन सोर्स करके एक टाइटल दिया गया। इसमें बात की जा रही कैसे डिजिटल डिजिटलाइजेशन के थ्रू वैक्सीनेशन के प्रोसेस को भारत में कंटिन्यू किया जा रहा है और कैसे टेक्नोलॉजी एनेबल्ड प्लेटफॉर्म जो है ये पब्लिक के अंदर पूरी दुनिया के अंदर एक्सेस कर सकते हैं, कैसे एक ओपन सोर्स की तरह ये बन चुका है उसके बारे में मेंशन किया गया है। यहाँ पर बात किया जा रहा है there is no parallel to such a pandemic in hundred years and no nation however powerful can solve a challenge like this in isolation. यानी पूरी दुनिया के अंदर इस तरह के पेंडेमिक बहुत रेयर होते हैं और कोई कंट्री अकेले इस तरह की पेंडेमिक को जो है सॉर्ट आउट नहीं कर सकती। वन अर्थ वन हेल्थ के बारे में उन्होंने बताया कि ह्यूमैनिटी जो है सर्टेनली ओवरकम करेगी इस तरह की पेंडेमिक को। और यहाँ पर कम्प्लीटली डिजिटल अप्रोच जो वैक्सीनेशन के मामले में बताया गया उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या भारत सरकार या भारत के अंदर फॉलो की जा रही है डिजिटल अप्रोच वैक्सीनेशन के कॉन्टेक्स्ट में। और डिजिटल अप्रोच से बेनिफिट क्या होता है, इससे ट्रैक करने में, वैक्सीन के यूज़ करने में और वैक्सीन वेस्ट को मिनिमाइज़ करने में मदद मिलती है, इस तरह की बात उन्होंने बताई। और वैक्सीनेटेड पीपल जो है उनको फ्रेजाइल पीस ऑफ पेपर को या डॉक्यूमेंट्स को कैरी करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो डिजिटल फॉर्मेट्स के थ्रू अपने वैक्सीनेशन के प्रोसेस को आगे बढ़ा सकते हैं। इस तरह की स्टेटमेंट जो है वो दी गई हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब द्वारा। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही अगेन, जैसे कल हमने डिस्कशन किया था survey of class three students to set base line for literacy goals, यानी लिटरेसी गोल्स को लेकर क्लास थ्री के बच्चों के लिए एक बेस लाइन सेट करी गई है। और मिशन जो है एक, एक तरीके से मदर टंग के अंदर अर्ली एजुकेशन को भी प्रमोट करते हैं। ये पूरा एक तरीके से सिनेरियो है क्या, निपुण भारत मिशन के अंडर कुछ गोल सेट किए गए। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का मिशन है दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक कि क्लास थ्री का हर बच्चा जो है वो एबल करे, अंडरस्टैंड करे एटलीस्ट सिक्सटी वर्ड्स पर मिनट, यानी उसको पढ़ने में और समझने में साठ वर्ड्स पर मिनट वो पढ़ पाए, इसकी कैपेसिटी को डेवलप करना। इनके अलावा अप टू नाइन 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 यानी नाइन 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 यानी up to nine nine thousand nine hundred ninety nine तक नंबर्स को लिख पाए और सिंपल मल्टीप्ली मल्टी एप्लीकेशन या जो है गुणा के या जो मल्टी मल्टीप्लाई करने इस तरह की प्रॉब्लम्स को वो सॉल्व कर पाए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रपोज किया कि 2688 करोड़ का एक प्लान सेटअप किया जाएगा एग्जिस्टिंग समग्र शिक्षा स्कीम के अंदर 2021-22 के अंदर, और इस मिशन को लॉन्च किया गया मंडे को। इसको अचीव करने के लिए national achievement survey of class 3 इसमें कंडक्ट किया जाएगा और बेसलाइन सेट करी गई है कि कैसे एक बेसिक स्किल जो है वो इसके अंदर होगी। जिसमें आप देखेंगे कई कई सारी चीज़ें, एक तो ब्रिज गैप को ब्रिज करना कि कोई इश्यूज़ ना हो, गैप ना हो और कोई बच्चा इसके अंदर छूटे ना, इस बात के इंश्योर किया जाएगा। इनके अलावा बच्चे जो grammatically grammatically correct sentence pronounce करें, उसको वोकेबलरी सिखाना या न्यूमरेसी स्किल्स या फाउंडेशन लिटरेसी, ये सारे गोल्स को अचीव करने को लेकर टारगेट बनाए गए। एक इसके अलावा स्टेज वाइज टारगेट्स भी इसमें सेट किए गए, जिसमें एक तरीके से प्री प्राइमरी और बाल बाल वाटिका क्लासेस से लेकर थर्ड क्लासेस तक या आने वाले क्लासेस तक कैसे इम्प्लीमेंटेशन करना है, स्ट्रेस फ्री असेसमेंट मेथड होगा। इनके अलावा इसमें national education national education policy 2020 के अंदर जो अर्ली एजुकेशन में मदर टंग मातृभाषा का यूज़ किया जाता है, उसके कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि बच्चे को एक तरीके से हिचक नहीं होनी चाहिए कि जिस लैंग्वेज जो को जानता है उसमें वो अपनी स्टडी को जो कंटिन्यू कर पाए, इसको लेकर। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें मेंशन की गई है। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है cities along river are to include conservation plan. यहाँ पर बात की जा रही है क्लीन गंगा मिशन को लेकर और इसमें जो सिटीज़ गंगा के किनारे हैं उनको लेकर उन्होंने बताया, इसमें मेंशन किया गया है कि ये जो सिटीज़ है ये मास्टर प्लान प्रिपेयर करें कंजर्वेशन को लेकर और national mission for clean Ganga के अंदर इसमें इम्प्लीमेंटेशन जो है वो पूरी पॉलिसीज़ की जानी चाहिए। इनमें यहाँ पर systematic rehabilitation plan for such encroaching entities that emphasizes on alternative livelihood option in addition to relocation strategy करके मेंशन किया गया। और इसमें पाँच स्टेट जो गंगा किनारे हैं, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल, इनके बारे में मेंशन किया गया कि जो सिटीज के किनारे पर आते हैं उसको कैसे रीलोकेट या एक तरीके सॉरी रिहेबिलिटेशन करने की रिक्वायरमेंट है, ताकि इस रिवर के आसपास जितनी सिटीज़ हैं उसके रिसोर्सेज को या ग्रीन कवर को इंक्रीज़ करने को लेकर ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट किया जा सके। इसको लेकर फ्लोर एरिया रेशियो से लेकर ground coverage and setting limits on the maximum permissible heights ये जो है प्रिपेयर की जा सके। मास्टर प्लान जो है वो मैंडेट uh, नहीं करता है स्पेसिफिक टेक्नोलॉजीज़ को, बट इसके थ्रू एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा सकता है फैसिलिटेशन के थ्रू, जैसे state of the art technology होगी, रिवर मैनेजमेंट, इसके अलावा water quality, artificial intelligence, biodiversity mapping, big data, इस तरह की चीज़ों को इम्प्लीमेंटेशन किया जा सकता है ताकि एक मास्टर प्लान के अंदर आप देखेंगे कंजर्वेशन प्लान्स को इम्प्लीमेंटेशन किया जा सके। इसके बाद पेज नंबर 11।
फॉरेन अफेयर में छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, जैसे ताजिकिस्तान के अंदर अफगानिस्तान ट्रूप्स के जो लगभग वन थाउजेंड अफगान ट्रूप्स हैं वो फ्ली करके एक तरीके से वहाँ वहाँ चले गए। रीज़न इज़ that कि तालिबान की प्रेजेंस तेज़ी से इंक्रीज हो रही, इस वजह से जो सोल्जर्स है वो ताजिकिस्तान के अंदर गए। नाइजीरिया के अंदर आ, एक आर्म्ड मैन था, उसने लगभग 140 स्कूल चिल्ड्रंस को किडनैप किया। और नाइजीरिया वो कंट्री अफ्रीका की जो कंटिन्यू किडनैपिंग को लेकर इस तरह के जो ग्रुप्स हैं वो न्यूज़ में रहते हैं। तो इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन एक बार देख लेना, गिनी की जो खाड़ी उसके बिल्कुल क्लोज है और कैमरून, चाड, नाइजर, बेनिन ये कंट्रीज़ की क्लोजेस्ट आपको नज़र आएगी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, चाइना के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने यूरोप यूरोप की दो कंट्री, एक फ्रांस और दूसरी जर्मनी, इनके साथ डिस्कशन किया और डिस्कशन किया गया चाइना चाहता है कि एक्सपेंड करे अपने टाइज को यूरोप के अंदर। इसमें अनबाइज्ड एनवायरनमेंट के बारे में उन्होंने कहा कि अनबाइज्ड एनवायरनमेंट होना चाहिए चाइनीज़ कंपनी को लेकर। इनके अलावा इन तीनों के बीच में इंटरनेशनल अफेयर से लेकर स्ट्रेटजिक इंडिपेंडेंस तक और कई सारे टॉपिक्स पर जैसे international trade, climate protection, biodiversity, इन सब चीज़ों को लेकर इन तीनों कंट्रीज़ के बीच में जो ट्राइलेटरल एक तरीके से डिस्कशन हुआ उसके अंदर ये मेंशन की गई चीज़ें। लास्ट जो पेज है वो बिजनेस सेक्शन या इकोनॉमिक का जो पेज है, तो यहाँ पर एक तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि सर्विसेज सेक्टर जो है श्रिंक कर रहा है और मोस्टली जुलाई के अंदर यहाँ पर बात की जा रही है कि उसमें कुछ ना कुछ कमी या कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला और 41.2% के आसपास इसमें श्रिंक या कमी देखने को मिलती है। इसके बाद बात करेंगे जो इस पेज पे थोड़ी मेन इन्फॉर्मेशन है, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होती है, उसमें आत्मनिर्भर भारत के अंदर कुछ रिफॉर्म्स है उसको लेकर कुछ कंसर्न है। जैसे यहाँ पर बताया गया कि यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल की मीटिंग होती है और इसके अंदर यहाँ पर बताया गया कि भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उनका एक प्रोजेक्ट है या एक तरीके से प्लान है सेल्फ रिलायंट इंडिया या आत्मनिर्भर भारत, इसमें कुछ कंसर्न है और कुछ कंसर्न जो है वो टैरिफ्स को लेकर हो या रिस्ट्रिक्टिव मेजर को लेकर हो, ये प्रॉब्लमेटिक कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट को जो है प्रॉब्लमेटिक करेंगे। हालांकि गवर्नमेंट की तरफ से बताया गया कि भारत आत्मनिर्भर भारत प्लान का मतलब ये नहीं कि हम अपने आप को आइसोलेट करेंगे, बल्कि कनेक्ट करना पूरी दुनिया से, ये स्ट्रेंथ्स है। ये टैरिफ जो है वो केवल या वोकल फॉर लोकल इस तरह की पॉलिसी जो है वो केवल टैरिफ्स को लेकर नहीं है, यानी कनेक्टिविटी को लेकर है और इन्वेस्टर के जो इश्यूज़ है उनको जो डेफिनेटली कंसर्न को समझा जाएगा और प्रॉब्लम जो होगी उसको कंसल्टेशन के थ्रू सॉर्ट आउट किया जाएगा। हालांकि भारत की तरफ से कई सारे सेक्टर्स के अंदर फॉरेन इन्वेस्टर के लिए खोला गया, जिसमें DEFENCE, atomic energy, agriculture, insurance, health care and civil aviation, ये भी कहीं ना कहीं डिस्कशन किया गया। तो यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल के अंदर ये समिट होती है, डिस्कशन होता है कई सारे इश्यूज़ को लेकर, कुछ कंसर्न उनके कैसे हैं कि कैसे आत्मनिर्भर भारत एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, उसके बारे में भी डिस्कशन किया गया। तो आज के इस the Hindu analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।